हाई फ्रेंड्स वेल्कम तो मा यूट्यूब चैनल सिंग्रेला फ्राउसर तो आज मैं आप सब को बहुत ही प्रासा गाउन जना कर दिखानी वाली है जो कि बनाना बहुत ही असान होता है तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो वीडियो स्टार्ट करने से वह आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक और इंशिया जरूर करें तो मैंने यां पर कप्रे को चार पर अपने मोड़ कर बिचा दिया और अब हम अपनी मार्किंग करना स्टार्ट करेंगे मैं आप अपनी शूडर का हाफ लिए कि मैं अपनी फ्रेंड में पूर्ट में चाहिए आप अपनी अपनी शूडर कर सकते हैं मैंने या पर सेवन बाई सेवन का इक बॉक्स बना लिया तो अब मैं प्ली चेस्ट की मार्किंग करूंगी मेरे केस में चेस्ट 37 है तो मैं चेस्ट डिवाइड बाई 4 करूंगी तो यह 9.25 N üzसस्के बाद में योग के लेंद्ग का मार्क लगाऊंगी मुझे मेरी फिफ्टीं इंच यह मैंने इसलहे आऊ पे 16 इंच का मार्क लगाया है जो कि बनने की बदे वाद 15 इंच तियार हो जाएगा दो तो यह 10 k निचा रगाऊंगी मेरे कर से अब बैस्ट 34 है तो मैं उसक आठा है कि अभी है अब अपने माजन के निशह लागेंगे मैंने 2-2 इंच का माजन लगाया हुआ है मार्ण के बाद में रिच nudज को और हुज ले देश्ट वाले माजन की लाइन खुर अब हम किसे बार में वहल और अभर के लंसे को कंच कर देमें स्क कर देग्षिस के अब करींगे तो मैं है अब में पब्राइक कर लिए के लाइनिक पफ़ कर्रिया कर देंगे अब आगए 74 तक को सबस्क्राइब 53 तो मैंने इसको वेस्ट Kubee डबल मुंट इसने 5 इंच एक्स्ट्रा लिए है फिर उसके बाद हम अपने घेरे में वन वन इंच का मार्प लगाएंगे बिल्कुल इसी तरह से तो मेरी मार्किंग यहां पर कम्प्रीट हो चुती है अब हम लाइन को लाइन से मिलाकर उसमें पिन लगा देंगे पुर्ण दे लगा उनके बात बात आपाशा बारद ई मैंने यहाई टी जया पर यह ओप कि मैंने पर पिन लगांगे सारी पुप्स को पिठाद हैं झेले के फ्रंट साइट को और यह कि फेंट को रखेंगे और ऊपर से इसको स्टिच करते हैं यह यह बने इस्टिच कर लीया है और इसके मैं में टॉप स्टिश भी सिला दी है कि नेक रेडी कर लिए मैंने आप दिने को भी शेप में बनाया है आप चाहिए तो किसी शेप में बना सकते हैं लोग की सेंटर में एक नौश लगाएंगे और सेम नौश हम अपने नेक साइट पर भी लगा लेंगे इस तरह से इसके बाद म हम अंदर की साइट में स्टिश करेंगे और इसके बाद में इसको एक पैट की सिलाई पे कट कर देंगे मैं इसको कट कर लिया और में उसके छोटे-छोटे से कट सनाइंगे जिसे की असाने चाहर्चा प्लत सकते हैं उसके बाद आप आप छहें तो मशीन चला सकते हैं अफिर पर पची से तुरपाई भी कर सकते मैं आप दुरपाई किया है पिर हम बैटने को भी कम्पीट कर लेंगे और इसके बार में हम शोल्डर को अटैच करेंगे इस तरह को शोल्डर से अटैच करने के बहुत अची फिनीशिंग आती है इसको सीधा करेंगे अब हम बैक निक पर उसी तरह से तुपाई करेंगे यह मैं निकल डाली है तुपाई आप लगाएंगे तो मैंने यहां पर दो दो इंच का मार्जिंग लिया हुआ था तो मैंने दो दो इंच पे इसको मार्ग कर लिया है तो मेरा फिटेड आ रहा है यह तो उसके बाद में हम वेस्ट पे भी ऐसे निशान लगा लेंगे और अब इन लोने लाइन्स को मिला लेंगे अब अब मैंने जहां पर मार्क किया है अब मैं उसे पर शला लूंगी तो इसलाइज चेस्ट इसे लेंध के एंड तक लगाएंगे यह उसके बाद मैंने इसमें इसमें पे अटेच कर लींगों मैंने एक चॉड़ी लेसे का बेल्ट नहीं है जिस में प्यारी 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 से लगाई है इसे साड़ी के लेसे आप इस रसको किसी भी फंक्शन या फैसरी के लिए बना सकते हैं थैंक यू सो मच ट्रेंड वीडियो के एंड तक बने रहने के लिए चलिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में